Welcome to Growskills. आज हम पढ़ने वाले हैं LKG English worksheet part2. So friends, आज की वीडियो स्टार्ट करते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन है इसमें, look at the picture and fill the missing letters. जैसे यहाँ पे मैंने कुछ पिक्चर्स बना रखी हैं, हमें क्या करना है, इनका मिसिंग लेटर कंप्लीट करना है। जैसे ये किसकी पिक्चर है, एप्पल, तो A double P L E apple. This is boat, B O A T boat. Tree, T R double E. Next ये क्या है, car, C A R car. Fish, F I S H fish. Next kite, K I T E kite. Next question है, match the capital letters with small letters. एक तरफ कैपिटल लेटर्स लिखे हैं, दूसरी तरफ स्मॉल लेटर्स लिखे हैं। इससे क्या होता है कि बच्चों को आसानी रहती है कि कौन से लेटर को हम क्या बोलते हैं। जैसे ए, तो स्मॉल में कैसे होता है, A B B C C D D E E E F F G G. Next ऐसे इधर भी हमें ऐसे ही सेम करना है। एच, एच को मैच करेंगे एच से, आई आई जे जे के एल। तो इस तरह से बच्चों को मैच करा के सिखा सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है व्हाट कम्स आफ्टर। जैसे यहाँ पे स्मॉल लेटर्स लिखे हुए हैं, तो इसमें भी हम व्हाट कम्स आफ्टर में सिखाते हैं कि बाद का अक्षर क्या आएगा। जैसे सी, सी के बाद क्या आता है, D F G J K L M R S A B D E T U V W Y Z. तो इस तरीके से व्हाट कम्स आफ्टर। नेक्स्ट आता है व्हाट कम्स बिफोर, यानी जो भी अक्षर लिखा हुआ है उससे पहले वाला लेटर। जैसे सी, तो सी से पहले क्या आता है, बी जी एफ। आई से पहले एच, एम से पहले एल, क्यू से पहले पी। तो इस तरीके से बिफोर वाले लेटर्स बच्चों को सिखाने हैं। नेक्स्ट आता है प्रैक्टिस फॉर फोनिक साउंड। जैसे यहाँ पे ए लेटर लिखा है तो इसको हम कैसे बोलते हैं? ए को हम बोलेंगे अ, अ, बी, ब, सी, क, डी, ड, ई, ए, एफ, फ, जी, ग, एच, ह, आई, ई। तो इस तरह से बच्चों को अल्फ़ाबेटिकल ऑर्डर्स में हम फोनिक साउंड सिखा सकते हैं। अभी मैंने आई तक बनाए हैं और आगे भी हम ऐसे ही लिख सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, give the answer in yes और नो। फर्स्ट क्वेश्चन है इसमें, यहाँ पे क्या बना हुआ है ये? Tree. If the tree is green, क्या ट्री ग्रीन है, हरे रंग का है? यस, ट्री इज ग्रीन। यहाँ पे दा भी लगा देंगे। Yes, the tree is green. उसके बाद किसी किसकी पिक्चर है ये? फिश की। तो is it live in water, क्या ये पानी में रहती है? Yes, it lives in water. Next, is this a girl? No, this is a boy. Next question है, is it a big animal? No, it is a small animal. इस तरीके से। नेक्स्ट क्वेश्चन है, रीअरेंज द गिवन लेटर्स। यहाँ पर हमें क्या करना है, अल्फ़ाबेट्स को आगे पीछे किया हुआ है, हमें बिल्कुल सीक्वेंस में लिखना है। तो सबसे पहले इसमें से कौन सा लेटर आता है? ए, उसके बाद बी, उसके बाद सी, देन डी। ये हो गया A B C D. Next ऐसे ही एफ आई एच जी। तो सबसे पहले क्या आएगा? एफ, उसके बाद जी एच आई। नेक्स्ट यहाँ से देखते हैं एल, सबसे पहले एल, फिर एम एन ओ। तो हम क्या कर रहे हैं, इनको सीक्वेंस में लिख रहे हैं। उसके बाद आता है, सबसे पहले इसमें आएगा पी, फिर Q, R, then S. Next V S T U, तो यहाँ पे आ जाएगा एस, उसके बाद यू वी। फ्रेंड्स, ये थी LKG की english worksheet. वीडियो अच्छी लगी है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और शेयर करें। मिलते हैं अगले वीडियो में।